तो फिर से स्वागत है और यह लेक्चर संख्या 60 है, एक Cauchy-Euler इक्वेशन के बारे में बात कर रहा है। इसलिए पहला हम परिचय देंगे कि Cauchy-Euler इक्वेशन क्या है और फिर उनकी सॉल्यूशन तकनीकें। इसलिए यहाँ Cauchy-Euler समीकरण गैर एक कांस्टेंट कोएफिशिएंट्स वाले समीकरण हैं। अब तक हमने लीनियर डिफरेंशियल के साथ लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन सीखे हैं, इसलिए यह एक प्रकार का विशेष प्रकार का समीकरण है जिसमें गैर लीनियर इक्वेशंस हैं। तो जैसे यहाँ हम देखते हैं कि यह x power n आ रहा है और फिर x power n minus one n minus one derivative और इसी तरह के साथ आ रहा है। इसलिए यहाँ हम इस इक्वेशन पर कंसिडर करेंगे जिसमें में ये नो कांस्टेंट कोएफिशिएंट्स हैं। तो यह एक एक दो ए एन वे कांस्टेंट हैं, उनके साथ था हमारे पास यह x power n x power n minus एक और x power n minus दो और इसी तरह है। इसलिए हम आज देखेंगे कि ऐसे इक्वेशंस को कैसे हल किया जाए जब हमारे पास इन डेरिवेटिव टर्म्स के कोएफिशिएंट्स के रूप में नॉन कॉन्स्टेंट्स हों। इसलिए इस डेरिवेटिव को यहाँ इस ऑपरेटर d के रूप में दर्शाया गया है जो आमतौर पर हम करते हैं। इसलिए हम इस इक्वेशन को इस रूप में लिख सकते हैं x power n d n और फिर one x power n minus one और यह ऑपरेटर डी एन माइनस के ऑपरेटर नीचे इस y के इक्वल x है। तो अब यह Cauchy-Euler इक्वेशन अब कैसे हल करें कि हम क्या करेंगे, हम इस x को चुनेंगे या हम इस x को e power z में सब्स्टिट्यूट करेंगे। तो दिए गए इक्वेशन में यह इंडिपेंडेंट वेरिएबल z x से प्रतिस्थापित किया जाएगा, से सब्स्टिट्यूट किया जाएगा। इंडिपेंडेंट वेरिएबल z इस संबंध द्वारा x की पावर z के इक्वल है। यह एक चाल है और यह चाल क्या करेगी, अंत में यह दिए गए डिफरेंशियल इक्वेशन को कांस्टेंट कोएफिशिएंट वाली लीनियर इक्वेशन में कन्वर्ट कर देगा। तो यह है इस सब्स्टिट्यूशन के पीछे का विचार। इसलिए एक बार जब हम इसे करते हैं या हम इसे फिर से लिख सकते हैं क्योंकि z equal l n x है और यह हमें dx बटा dz देता है, क्योंकि यह तब आवश्यक होगा जब हम इन सभी डेरिवेटिव टर्म्स को z के रूप में सब्स्टिट्यूट करते हैं। तो यह dz बटा dx एक बटा x होगा, इसलिए यह एक डेरिवेटिव है जिसकी अब dx को dy dz रूप में चेंज करने के लिए आवश्यकता है। तो अब यहाँ पहला बदलाव है क्योंकि हमें इन सभी डेरिवेटिव टर्म्स को z रूप में इनटू की आवश्यकता है, इसलिए इस dy dx द्वारा इस चेन के माध्यम से हमारे पास dz से अधिक और dz dx से अधिक है, इसलिए dz से अधिक हम अब इक्वेशन में होना चाहते हैं और dz बटा dx एक बटा x है, इसलिए हम इस dz बटा dx को एक बटा x से बदल सकते हैं, इसलिए हमारे पास यहाँ एक बटा x dy बटा dz है, जिसे हम लिख सकते हैं। यदि आप इस x को पूरे इक्वेशन से गुणा करते हैं तो हमें वह x times क्या मिल रहा है, dy बटा dx equal है dy बटा dz, और वह यहाँ ठीक पॉइंट है क्योंकि हमारे इक्वेशन में डेरिवेटिव का ऑर्डर यहाँ यह n घटा एक n में ऑर्डर डेरिवेटिव है, तो हमारे पास x power n minus एक है। यहाँ जब n में ऑर्डर डेरिवेटिव हमारे पास x power n term है तो यहाँ फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव x के साथ और पहला ऑर्डर डेरिवेटिव और कुछ नहीं बल्कि है z के संबंध में इस y का पहला ऑर्डर डेरिवेटिव है। इसलिए यदि हम यहाँ इस d को d बटा dx differential operator के रूप में डिनोट करते हैं तो क्या होगा, ये x into D से x into D को दूसरा से बदल दिया जाएगा। पहला मैं इस d को यहाँ पेश करता हूँ जो कि ऑपरेटर d बटा dz है, इसलिए इन दो ऑपरेटरों के होने से यहाँ एक का उपयोग d बटा dz और d standard notation के लिए किया जाएगा, जिसे I form पहले के लेक्चर के रूप में उपयोग कर रहा हूं जो कि d बटा dx है। तो उस स्थिति में यह x into D बटा dx, क्योंकि यह इक्वेशन अब सुझाव देता है कि हमारे पास इस x d operator नीचे y के टर्म्स में d एक ऑपरेटर नीचे y के इक्वल है, इसलिए इस इक्वेशन से हमें पता चलता है कि यह x d operator d एक ऑपरेटर के इक्वल है जो यहाँ लिखा गया है कि x d equal d एक है। तो क्या हम ऑपरेटर एक्स डी या हम डी एक ऑपरेट करते हैं, दोनों यहाँ समान हैं, जो वास्तव में को इस इक्वेशन इनटू कांस्टेंट कोएफिशिएंट में बदलने में मदद करेगा, क्योंकि ये सभी एक्स डी और एक्स स्क्वायर डी स्क्वायर हैं जो अब हम देखेंगे, वह भी डी एक रूप में कन्वर्ट हो जाएगा और की उपस्थिति के बिना यह नया इंडिपेंडेंट वेरिएबल z, इसलिए हम पूरे समीकरण को इस कांस्टेंट कोएफिशिएंट इक्वेशन में बदल देंगे। तो अब सेकेंड ऑर्डर टर्म पर वापस आ रहे हैं। जब z independent variable में परिवर्तित होने पर यह कैसा दिखेगा, तो d दो y बटा डी एक्स का अर्थ है d बटा डी एक्स का एक x d y d z term, क्योंकि यह dy x था, इसलिए dy के डी एक्स का d बटा डी एक्स और डाई बटा डी एक्स एक बटा एक्स डी वाई बटा डी जेड था, इसलिए हम इसका उपयोग कर सकते हैं। यहाँ प्रोडक्ट रूल है, इसलिए एक बटा एक्स का डेरिवेटिव माइनस एक बटा एक्स स्क्वायर है और फिर यह dy बटा डी जेड जैसा है वैसा ही रहेगा प्लस यह एक बटा एक्स। अब हम इस एक dy बटा डी जेड को उस X के संबंध में डिफरेंशिएट करेंगे ताकि d बटा डी एक्स डी वाई बटा डी जेड हो, तो यह ऑपरेशन यहाँ तब होगा माइनस एक बटा एक्स डी जेड का स्क्वायर डी वाई है तथा एक बटा एक्स है, जैसा कि ऐसा है यह स्क्वायर इस वजह से आएगा। अब यहाँ तो डी इस dy over d x के डी एक्स से अधिक होगा, इसलिए यह ऑपरेशन यहाँ होगा डी दो वाई बटा डी जेड दो और डी जेड बटा डी एक्स, जैसा कि हमने पहले भी किया है जब हम यहाँ dy बटा डी एक्स डी जेड बटा डी एक्स का डेरिवेटिव ले रहे हैं, इसलिए यहाँ भी है ताकि इस dy बटा डी जेड का डेरिवेटिव जे के संबंध में हो और फिर डी जेड बटा डी एक्स और डी जेड बटा डी एक्स हो जो एक बटा एक्स है, तो यहाँ इसका परिणाम एक बटा एक्स इंटू डी दो वाई बटा डी जेड स्क्वायर होगा, इसलिए हमें यह एक बटा एक्स स्क्वायर है और डी दो वाई बटा डी जेड स्क्वायर। तो हम यहाँ क्या प्राप्त कर रहे हैं, यह एक्स स्क्वायर है जब हम को गुणा करते हैं यह एक्स स्क्वायर है, जहां प्रत्येक टर्म के लिए हमें एक्स स्क्वायर डी दो वाई बटा डी एक्स स्क्वायर है। राइट हैंड साइड डी दो वाई बटा d z square minus d y बटा डी जेड होगा। और अब अगर हम इस ऑपरेटर फॉर्म में लिखते हैं तो हमारे पास एक्स स्क्वायर, वहाँ डी स्क्वायर टर्म है और फिर यहाँ डी एक्स स्क्वायर है और फिर माइनस डी एक एक्स स्क्वायर है, डी स्क्वायर यहाँ से डी एक्स स्क्वायर के इक्वल है और डी एक यहाँ से हम फिर से लिख सकते हैं इस टर्म को डी एक इंटू डी एक माइनस एक के रूप में लिखा जाता है। इसलिए जब हमारे पास एक्स स्क्वायर डी स्क्वायर होता है तो इसे डी एक डी एक माइनस एक में बदल दिया जाता है। जब हमारे पास एक्स डी होता है तो इसे केवल डी एक में बदल दिया जाता है। और अब यदि आप इस प्रक्रिया को कंटिन्यू रखते हैं तो हमें जनरल रूपों में क्या मिलेगा। अब हम इस ऑपरेटर का परिचय यहाँ लिख सकते हैं। डी एक डी का अर्थ डी ओवर डी एक्स और डी एक डी ओवर डी जेड है। तो यह एक्स स्क्वायर डी स्क्वायर है। हमने देखा है कि डी एक डी एक माइनस एक जब हम एक्स घन डी घन कंप्यूट करते हैं तो डी एक क्या आएगा और डी एक माइनस एक और डी एक माइनस दो से गुणा किया जाएगा। यदि आप इस प्रक्रिया को जनरल रूप से कंटिन्यू रखते हैं तो हमें जो प्राप्त हो रहा है x power n d n है डी एक डी एक माइनस एक डी एक माइनस दो और यह डी एक माइनस और न माइनस एक यहाँ तक जाएगा। इसलिए यहाँ जब हमारे पास पावर तीन है तो हम दो तक बढ़ रहे हैं, यहाँ हमारे पास शक्ति है न हम माइनस एक तक जा रहे हैं, तो यह d one minus n minus one है जो यहाँ माइनस एन प्लस वन लिखा गया है। इसलिए ये जनरल रूप हैं और हमें पहले से ही याद है कि यह x d d one था, इसलिए हमारे पास एक्स डी इक्वल डी एक एक्स है स्क्वायर डी स्क्वायर डी एक डी है एक माइनस एक एक्स तीन तीन एक एक ऋण एक और एक माइनस दो। इसलिए एक बार जब हम जानते हैं कि यह डी ऑपरेटर इस डी एक ऑपरेटर में कैसे बदल जाएगा, डी एक जेड के संबंध में है जहां डी एक्स के संबंध में है, तो हम क्या महसूस करेंगे कि हमारा ओरिजिनल इक्वेशन कांस्टेंट कोएफिशिएंट के साथ इस लीनियर इक्वेशन में परिवर्तित हो जाएगा, जिसका अर्थ है कि यदि हमारे पास यह एफ डी वाई है तो उस सब्स्टिट्यूशन के साथ एक्स इक्वेशन के इक्वल है, हमें यह मिलेगा कि डी एक बटा का कुछ फंक्शन जेड के इक्वल है और यह जी डी एक इस जेड से मुक्त होगा, जिसका अर्थ है कि इस इक्वेशन में केवल कांस्टेंट कोएफिशिएंट होंगे और हम जानते हैं कि कांस्टेंट कोएफिशिएंट वाले प्रश्न को कैसे हल किया जाए। तो आइए इस विचार को प्रदर्शित करने के लिए इस उदाहरण के माध्यम से चलते हैं। हमारे पास जनरल सॉल्यूशन है जिसे हम प्राप्त करना चाहते हैं। इस x का general solution square d square minus x d plus दो है के इक्वल है यह x log x equation, तो इसे बना देगा सब्स्टिट्यूशन x e power z के इक्वल है या z x के लॉगरिथमिक के इक्वल है। तो हम पहले से ही जानते हैं कि यदि हमारे पास यह डी ए के रूप में डी से अधिक डी जेड है तो यह हमारा इक्वेशन यहाँ परिवर्तित हो जाएगा, क्योंकि यह x square d square terms है, इसलिए x square d square term को डी एक डी एक माइनस के टर्म में लिया जाएगा, एक डी एक्स टर्म जिसे हम डी एक्स से बदल देंगे, और प्लस वाई पर संचालित यह दोनों एक्स के इक्वल है। यहाँ ई पावर जेड एक्स यहाँ ई पावर जेड है, तो यह यहाँ दिया गया है और फिर log x, तो यहाँ जो हमारे पास है, हमारे पास log x equal z है, इसलिए इस log x को z से बदल दिया जाएगा और इस x को e power z से बदल दिया जाएगा ताकि यह right hand side z into e power z हो जाए और यह ऑपरेटर यहाँ x के साथ स्क्वायर डी स्क्वायर है। अब हमारे पास नया ऑपरेटर d है वन डी वन माइनस वन और इस x d के साथ हमारे पास यह डी वन और प्लस दो है, इसलिए हमारा नया इक्वेशन जो कि z के टर्म्स में है अब यहाँ दिया गया है और अब हम इसे सरल बना सकते हैं, इसलिए इसका डी एक स्क्वायर माइनस डी एक और यह माइनस डी एक तो माइनस दो टाइम्स डी एक और यह प्लस दो वाई पर संचालित होता है और यह हमें z into ई देता है पावर z। तो यह इक्वेशन अब कांस्टेंट कोएफिशिएंट के साथ है, इसलिए यदि हम यहाँ कोएफिशिएंट देखें तो यहाँ एक माइनस दो है दो, इसलिए यहाँ सभी कोएफिशिएंट कांस्टेंट हैं, जबकि यह मूल प्रश्न में कोएफिशिएंट स्थिर नहीं थे। इसलिए इस तरह के परिवर्तन का लाभ यह है कि यह इक्वेशन अब कांस्टेंट कोएफिशिएंट वाले प्रश्न में कम हो गया है।
जिसे अब हल करना आसान है। इसलिए इस इक्वेशन के लिए मानार्थ फंक्शन, क्योंकि हमें अक्षीय इक्वेशन लिखने की आवश्यकता है जो कि एम स्क्वायर माइनस दो एम और प्लस टू शून्य के इक्वल होगा, इसलिए हमारे पास यह इक्वेशन यहाँ है। तो जड़ें minus plus minus root b square minus चार ए सी में होंगी और दो टाइम्स ए से विभाजित होंगी, इसलिए हमारे पास दो प्लस माइनस यह चार माइनस आठ है, इसलिए माइनस चार को दो से विभाजित किया जाता है, इसलिए हमारे पास एक प्लस माइनस यह दो होगा, आई तो दो दो कैंसिल हो जाओ और हमारे पास एक प्लस माइनस आई है, इसलिए इस डिफरेंशियल इक्वेशन के अनुरूप एक्सिलरी इक्वेशन की जड़ें हमारे पास एक प्लस माइनस आई है और हम जानते हैं कि सॉल्यूशन कैसे लिखना है, इसलिए यह ए पावर होगा। अब x नहीं हमारा इंडिपेंडेंट वेरिएबल z है, इसलिए यह ए पावर z होगा और फिर c one cos z plus c दो sine z e power z c एक कॉस z और प्लस ये सी दो साइन z जो इस इक्वेशन का कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन है, या यूं कहें कि होमोजीनियस इक्वेशन का जनरल सॉल्यूशन। कहने का अर्थ है कि राइट हैंड साइड सेट है शून्य, इसलिए यहाँ यह मानार्थ फंक्शन हमें मूल चर पर वापस लिखना है, इसलिए यहाँ ई पावर z को एक्स सी वन कॉस से बदल दिया जाएगा क्योंकि z x का लॉगरिथमिक था, इसलिए l n cos x plus c log x के दो पाप और पाई पर्टिकुलर इंटीग्रल इस पर एक होगा डी एक स्क्वायर माइनस दो डी एक जमा दो है। इस z e power z पर यह पर्टिकुलर इंटीग्रल अब हमें इस परिणाम पर ले जाएगा क्योंकि z e power z वह सूत्र है जिसकी चर्चा हमने पिछले lecture z into e power z into z के कुछ फंक्शन में की है, इसलिए यह घात z हम ले सकते हैं, लेफ्ट हैंड साइड ले आओ और फिर परिणाम स्वरूप इस d को इस d एक प्लस वन से बदल दिया जाएगा ताकि हमने यहाँ जो किया है e power z हमने इस ऑपरेटर से निकाल लिया है और यह डी एक को डी एक प्लस एक डी एक प्लस एक बार बदल दिया गया है। वह प्रत्यक्ष सूत्र था जिस पर पहले से ही पिछले लेक्चर में चर्चा की गई थी और अब हमें इसे केवल इस z पर लागू करने की आवश्यकता है, इसलिए पहला इसे सरल करें ताकि डी एक स्क्वायर हो और फिर हम यहाँ दो डी एक प्राप्त करेंगे। हमारे पास माइनस टू डी एक होगा जो कि होगा रद्द किया जाए। यहाँ हमारे पास एक और दो हैं तो तीन और घटा दें तो वहाँ प्लस वन होगा, इसलिए डी एक स्क्वायर है और प्लस वन इस z पर संचालित है, इसलिए e power z और फिर हम इस माइनस वन के साथ न्यूमरेटर में ला सकते हैं, जिसे अब हम का विस्तार कर सकते हैं और फिर हम इस ऑपरेटर को z पर लागू कर सकते हैं, इसलिए यहाँ z की पावर एक है, इसलिए हमें कई शब्द लिखने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि d1 जब हम इसे यहाँ एक्सपेंड करते हैं तो हमें एक माइनस मिलेगा, यह d1 square है प्लस साथ ही उन हायर ऑर्डर टर्म्स, वास्तव में यह d1 दो टाइम्स जब हम z पर लागू करते हैं जो शून्य पर सेट हो जाएगा और हायर ऑर्डर की अवधि भी इस सेट को शून्य बना देगी, इसलिए हमें मूल रूप से केवल यह z इस ऑपरेशन का परिणाम यहाँ मिलेगा। तो यह यहाँ सिर्फ z है और e power z है, इसलिए इसका उत्तर एक कांस्टेंट कोएफिशिएंट के साथ इस इक्वेशन के इस इक्वेशन का एक पर्टिकुलर इंटीग्रल है। तो अब हमें जो यह विशेष इंटीग्रल मिल रहा है हमें वापस x form में भी लिखना होगा और यह e power z x था और यह z x में था, इसलिए हमारा जवाब x में x particular integral ही और यह है दिए गए इक्वेशन का एक पर्टिकुलर सॉल्यूशन। और हमारे पास कंप्लीमेंट्री कार्य है, हमारे पास यह पर्टिकुलर इंटीग्रल है, हम इन दोनों को जोड़ते हैं तो हमें दिए गए डिफरेंशियल इक्वेशन का जनरल सॉल्यूशन इस द्वारा दिया गया है, y complementary function के इक्वल है जो यहाँ दिया गया है x c एक cos log x plus c दो साइन लॉग x और प्लस यह पर्टिकुलर इंटीग्रल जो x log x है, इसलिए यह हमारे दिए गए इक्वेशन को संतुष्ट करेगा। इसमें ये दो आर्बिट्रेरी कांस्टेंट हैं, इसलिए यह नॉन कांस्टेंट कोएफिशिएंट या Cauchy-Euler इक्वेशन के साथ दिए गए नॉन होमोजीनियस इक्वेशन के जनरल सॉल्यूशन के रूप में कार्य करता है। और यहाँ हम इस विचार के बारे में बात करेंगे कि कुछ इक्वेशन हैं जिन्हें इस Cauchy-Euler फॉर्म में घटाया जा सकता है और फिर हम Cauchy-Euler फॉर्म को हल करना जानते हैं। अब तक इस प्रकार के इक्वेशन का उदाहरण है जब हमारे पास एक plus b x power n, यहाँ भी एक plus b x power n minus एक है और इस तरह ये अब गुणांक हैं। कॉशी इक्वेशन में हमारे पास बस ये एक्स पावर और एन या एक्स पावर है एन माइनस वन, लेकिन इस मामले में हमारे पास एक प्लस बी एक्स है, यहाँ भी हमारे पास प्लस बी एक्स फॉर्म है, इसलिए हमें इसे a plus B x को एक नए वेरिएबल v के रूप में सब्सटीट्यूट करने की आवश्यकता है। इसलिए यदि ऐसा है तो a plus B x इस सब्सटीट्यूशन के साथ v के इक्वल है, हमारा इक्वेशन इस Cauchy-Euler इक्वेशन में बदल जाएगा और हम जानते हैं कि Cauchy-Euler इक्वेशन।
को कैसे हल किया जाता है। इसलिए इस बदलाव के साथ जब हम ऐसा सब्सटीट्यूशन करते हैं तो a plus b x v के इक्वल होता है। इसके साथ हमारे d over d x को d over d v over d x के रूप में लिखा जाएगा। तो डी वी क्या है, डी एक्स से ज़्यादा है लेकिन b यहाँ है, तो d x d over d x के टर्म्स में डी ओवर डी वी इस फैक्टर b के साथ। और यदि हम इसे कंटिन्यू रखते हैं, यदि हम डी दो वाई बटा डी एक्स दो लेते हैं जो आने वाला है, तो इसे फिर से सरल करो एक और बी स्क्वायर, ताकि जब हम तीसरा डेरिवेटिव कंप्यूट करें तो यह बी क्यूब के साथ डी वाई बटा डी वी होगा। और इसे किसी भी ऑर्डर डेरिवेटिव के लिए जारी रखा जा सकता है, जिसका अर्थ है कि एन में ऑर्डर डेरिवेटिव भी हम कंप्यूट कर सकते हैं, और यह भी पावर एन बाहर आ जाएगा और फिर हमारे पास d n y over d v n होगा। तो अब अगर हम इसे इस इक्वेशन में सब्सटीट्यूट करते हैं तो यहाँ क्या होगा, यह इस v power n और फिर डी एन वाई बटा डी एक्स एन यह पावर होगा n y over d v n, दूसरा टर्म एक होगी और यहाँ हमारे पास v power n minus one होगा और यह कन्वर्टेड हो जाएगा एन वे माइनस एन वे ऑर्डर डेरिवेटिव हो सकता है, इसलिए बी एन माइनस वन आएगा और डी एन माइनस एक y over d x n minus one और यह जारी रहेगा। इसके लिए ए प्लस बी एक्स यहाँ बी है और d x over d x b d y over d v है और यह एन वाई इस एक्स के इक्वल होगा और x यहाँ इस x का एक फंक्शन है लेकिन वह फिर से बदल जाएगा, यह x v के इस फॉर्म में सेट हो जाएगा, इसलिए इस v का कुछ फंक्शन राइट हैंड साइड के बजाय आएगा साइड x। इसलिए जब हम इसे कन्वर्ट करते हैं तो हमें यहाँ क्या मिल रहा है, को बदलकर कि इस राइट हैंड साइड और को इस bn से विभाजित करके पूरे इक्वेशन को इस bn से विभाजित करके राइट हैंड साइड यहाँ x बन जाता है, जिसे फिर से हमें जो कुछ भी x को सब्सटीट्यूट करना है वहाँ v के टर्म्स में दिया गया है और इसे इस bn से विभाजित किया जाएगा और फिर लेफ्ट हैंड साइड की तरफ vn और dny over dvn यहाँ हम इसे एक एक ओवर बी यहाँ प्राप्त करेंगे क्योंकि एक शब्द vn minus एक था और जब हम विभाजित कर रहे हैं यह bn तो एक यहाँ डिनोमिनेटर हर में n minus एक n वे ऑर्डर टर्म और इसलिए इस राइट हैंड साइड की और फिर से यह है शायद एक नया x यहाँ जो v का एक फंक्शन है क्योंकि यह x का एक फंक्शन था x, लेकिन अब x को v के टर्म्स में बदल दिया गया है, इसलिए हमें यह फंक्शन राइट हैंड साइड की ओर भी मिलेगा। लेकिन अब हम जो महसूस करते हैं वह वही इक्वेशन है जिसकी चर्चा हमने।
से पहले एक Cauchy-Euler इक्वेशन के रूप में की है, इसलिए यहाँ nवें आर्डर का टर्म का कोएफिशिएंट v power n के साथ है, n minus one order term हमारे पास यह n minus one है और यहाँ हमारे पास v है, इसलिए यह Cauchy-Euler इक्वेशन है जिसे हम जानते हैं कि इस सब्स्टिट्यूशन द्वारा कैसे हल किया जाए और इसे कैसे प्रदर्शित किया जाए। आइए इस उदाहरण को देखें। इसलिए हमें इसे एक प्लस एक्स होल स्क्वायर और सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव प्लस यह एक plus x first order derivative जोड़ y के इक्वल चार इस लॉग एक प्लस एक्स के कॉस के साथ लेते हैं। और अब अगर हम इस एक प्लस एक्स को यहाँ एन वी के रूप में सब्सटीट्यूट करते हैं तो मेरा मतलब है कि यहाँ जो कुछ भी दिया गया है आई वह जनरल रूप से एक्स प्लस पी शब्द है, इसलिए हमने इसे एक प्लस एक्स के इक्वल लिया है। यह सब्सटीट्यूशन हमने यहाँ किया है और वह अब कन्वर्ट हो जाएगा d y over d x equal d y over d v और d v over d x, इसलिए यह d y over d v और d v over d x इस इक्वेशन से एक है, क्योंकि जब हम इस dv बटा dx compute करते हैं यह सिर्फ एक है, इसलिए यहाँ एक आ रहा है। तो हमारे पास dy over dx का क्या संबंध स्लैश रिलेशन है, इसे dy over dv से बदल दिया जाएगा। इस एक प्लस x के कारण कोई फैक्टर नहीं आ रहा है। और फिर सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव जब हम d2y को dx2 पर फिर कंप्यूट करते हैं, क्योंकि इस x का का फैक्टर एक था इसलिए हमें कोई परिवर्तन नहीं मिलेगा, लेकिन आपको v के संबंध में केवल दूसरा फैक्टर ओवर डेरिवेटिव मिलेगा। और यदि हम इसे दिए गए इक्वेशन में सब्सटीट्यूट करते हैं तो हमें यहाँ v square और d दो y बटा d v square plus v term और d y over d v plus यह y मिलेगा। और राइट हैंड साइड हमारे पास v के कॉस और इनका चार टाइम्स है, इसलिए अब यह इक्वेशन यहाँ है। ठीक उसी इक्वेशन की चर्चा इस Cauchy-Euler रूप में की गई है। तो यह Cauchy-Euler इक्वेशन का Cauchy-Euler इक्वेशन है जिसे हमने इस इंडिपेंडेंट वेरिएबल के उपयुक्त सब्सटीट्यूशन द्वारा एक नए इंडिपेंडेंट वेरिएबल के लिए ठीक पहले हल किया है। इसलिए हम करेंगे और अब बिल्कुल वैसा ही, इसलिए हम यहाँ इस v independent variable को एक्सपोनेंशियल z के रूप में सब्सटीट्यूट कर रहे थे और फिर इस सब्सटीट्यूशन को कर रहा है और मान रहा है कि यह d अब एक नया ऑपरेटर है। इस d बटा डी जेड के टर्म्स में हमारा ऑपरेटर d यहाँ d बटा d है, नया ऑपरेटर d एक d बटा d होगा। तो उस वेरिएबल के इस चेंज के साथ क्या होगा, यह we square D दो वाई बटा डी वी स्क्वायर या वी स्क्वायर डी स्क्वायर, क्योंकि यह।
हम d के टर्म्स में लिख सकते हैं यदि हम ऑपरेटर d को d बटा dv के रूप में परिभाषित करते हैं, क्योंकि हमारे डिफरेंशियल ऑपरेटर को v के रूप में लिखा जाता है, तो यह equation v square d square plus ये v d और प्लस यह y right hand side संचालित होता है, यह चार कॉस लॉग v है, इसलिए यह v square D square को एक डी एक माइनस एक से बदल दिया जाएगा और यह v d इस सब्सटीट्यूशन के साथ v equal e power z है, इसे डी एक से बदल दिया जाएगा। और फिर यह यहाँ एक है y cos के चार टाइम्स इक्वल है और हम क्योंकि v बराबर e power z है, इसलिए यहाँ v z है, इसलिए यह v v का लघुगणक यहाँ z द्वारा प्रतिस्थापित किया जाता है। तो हमारा नया इक्वेशन अब बन गया d x square minus d एक है। तो हमारे पास प्लस यह डी वन है और हमारे पास प्लस वन है जो y पर संचालित है, इस कॉस z के चार गुना के इक्वल है और डी एक डी एक कैंसिल हो जाता है और हमारे पास डी एक स्क्वायर है प्लस एक, इस पर ऑपरेटेड y चार के इक्वल है टाइम्स कॉस z। तो अब यह एक नया इक्वेशन है और डी एक स्क्वायर है प्लस एक y cos z के चार टाइम्स के इक्वल है, इसलिए इसके लिए कंप्लीमेंट्री फंक्शन क्योंकि ऑक्सिलरी इक्वेशन होगा m square है प्लस एक शून्य के इक्वल है, क्या m plus minus आई के इक्वल है। तो इस ऑक्सिलरी इक्वेशन के साथ हम सॉल्यूशन को z की टर्म्स में लिख सकते हैं कि c क्योंकि पावर यह शून्य है, यहाँ e power zero एक होगी, इसलिए हमारे पास c एक cos z plus c दो साइन z जो कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन है और यह फिर z है यहाँ को मूल चर में वापस बदला जाना चाहिए, इसलिए z v था, इसलिए हमारे पास z के लिए v है और यह v पहले के सब्सटीट्यूशन में भी एक प्लस x था, इसलिए हमें वापस जाना होगा x। तो यह कंप्लीमेंट्री फंक्शन होगा c एक कॉस यह एक प्लस एक्स सी दो साइन एक प्लस एक्स और पर्टिकुलर इंटीग्रल जो इस d के ऊपर एक है, एक स्क्वायर प्लस एक इस पर ऑपरेटेड होता है चार इस टाइम्स कॉस z। तो चार को हम यहाँ ला सकते हैं और फिर यह कॉस z यह वह फॉर्मूला है जो था वहाँ भी निकाले जाते हैं। जब हम इसे इसे सब्सटीट्यूट करते हैं तो डी एक्स स्क्वायर माइनस एक होता है, इसलिए यह शून्य होता जाएगा। और फिर हमने प्राप्त किया है कि दो के ऊपर z होगा और cos वहाँ सिर्फ साइन होगा, इसलिए z दो से अधिक है और दो यहाँ एक है तो z दो और साइन z जो परिणाम।
होगा। ऑपरेशन में से एक ओवर डी एक स्क्वायर प्लस एक कॉस जेड पर जो जेड को दो और साइन जेड देगा तो यह दो कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास दो जेड हैं और साइन जेड। इस इक्वेशन का पर्टिकुलर इंटीग्रल इस इक्वेशन दो जेड इंटू साइन जेड जिसे हमें फिर से बी पर वापस लाना है और फिर एक्स टाइम्स इस वी और साइन we का दो टर्म्स और x के संदर्भ में हमारे पास v था, इस एक प्लस x के लिए सब्सटीट्यूटर किया गया है, इसलिए हमें रिप्लेस करना होगा v एक प्लस x के लिए, इसलिए फाइनली पर्टिकुलर इंटीग्रल दो टाइम्स लॉग एक प्लस x और साइन लॉग एक प्लस x। और अब व्यापक स्लैश जनरल सॉल्यूशन जिसे हम लिख सकते हैं, हम इस पर्टिकुलर इंटीग्रल में कंप्लीमेंट्री फंक्शन में जोड़ सकते हैं और यह दिए गए डिफरेंशियल इक्वेशन का व्यापक स्लैश जनरल सॉल्यूशन हो जाएगा, जिसे पहले कॉशी यूलर रूप में कन्वर्टेड किया गया था और फिर Cauchy-Euler इक्वेशन को कांस्टेंट कोएफिशिएंट के साथ लीनियर इक्वेशन में बदल दिया गया था। और वह हम जानते हैं कि इस कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन की सहायता से को कैसे हल किया जाए और पर्टिकुलर इंटीग्रल यहाँ निष्कर्ष स्लैश कंक्लूजन पर आ रहा है, इसलिए हमने यूलर कॉशी प्रश्नों पर डिस्कस की है और यह कोएफिशिएंट्स के टर्म्स में इक्वेशन का एक स्पेशल फॉर्म है, x power n x power n minus एक एन माइनस एक डेरिवेटिव और इसी तरह। और हमने Cauchy-Euler फॉर्म के लिए रिड्यूसिबल इक्वेशंस पर भी डिस्कस की है और पर्टिकुलर हमने इस फॉर्म को लिया है जहां इस x power n के बजाय हमारे पास plus b x power n है, लेकिन यह विचार सिंपल था कि अगर हम इसे a plus B x से सब्सटीट्यूट करते हैं एक नए वेरिएबल के रूप में तो इस इक्वेशन को इस Cauchy-Euler इक्वेशन में कम किया जा सकता है और फिर एक और सब्सटीट्यूशन के कारण डिफरेंशियल इक्वेशन कांस्टेंट कोएफिशिएंट के साथ लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन होगा। तो ये वह रेफरेंसेस हैं जिनका उपयोग हमने इन लेक्चर्स को तैयार करने के लिए किया है और आपके ध्यान के लिए धन्यवाद।